कि अब ते भर में 15-16 एनन तुम्हारी पत्री गाइब हुई है ठीक है आठ एमेम की लेफ्ट पर यूरेटर वाली और 6 एमेम की वो एक मेम की वो अब तुम्हारा क्या कहना है तुम्हों को कुछ बता भी नहीं चला होगा कुछ भी सैल सेल स्मिदन को भी कुछ पॉछ ने जुद गया या में दर्द द्रम पछोग नीच जवड़ा सब्सक्राइब और रहतों क्या ही अज़रत भी नहीं प्र अव्छिंटिक कुछ अब अंग्रेजी से पंपेर करो, अब यही चीज अंग्रेजी में होती ही, तुम्हारा चीला लगाते, यह करते, वो करते, टीम टाम करके, आप माने ही, अजारो रुपे आप तुमसे ले लेते, और पेनफुल प्रोसीजर तुमको जिलना होता, उसके बाद दुबारा कभी ह अब दवा चलती है, वो बये ले लर्स है, वो जितना खापा उतना खालेना मगर अब अब बढ़ा चालो पढ़ा है, अब वो उसको बता दिया है? आपा जाजा थिए, आपा जाजा दिया है, हमको बता दिया है, पांखी में आम लुकादी में, अचालो खोश वो घ्या, घ्री हाता है उतना खालो खोश दो जिया, और रे रेक्टा बभी यहाँ कहां पी मिल जाएगे, अध बदबदबस, इम उतना सुबद में दॉदी र और दबाई खानों नहारे जो पत्तियां बची हैं वो भी निकल गया है चोड़ा है तो एक बाइट दे दो इच्छा अपना नाम और क्या था क्या था यह बता दो नाम अमित कुमार है और मेरे दोनों के ड्नों में और एक जूरेटर में इस्टों थी हैं तो मुझे बहुत ज अलश ताम मुझे कहें के नजा कि ऐसे इलाज कराने से भी हथी रहा जा सकता है मना इससे बड़े कज़ों कमफटेबल नहीं फिल के मैंने इस्टों को लेकर अगर यह कहा जा कि यह जादू भरा इलाज था तो यह मेरे लिए जादू भरा ही था क्योंकि कोई दर्द नहीं कोई दर्द नहीं और जो दर्द की दवा दे गई थी उससे मतलब ही नहीं रहा मुझे मने उसको लिया था कि छुआ भी नहीं ज़ा पर पाने पीकर के और जो मेटिसिन दवाई दी राक्तों को लेने से यह जाद हुआ है इनका 8 mm की पत्री थी लेफ्ट अपर यूहिटर मे वो तो में जो पत्री थी उसी की वज़े से इंको में परिशानी हो रही थी अब वो गल गई है अब यह फ्री है और हपते बर में पता भी नहीं चला कि 1-2 mm की पत्री कुछ निकलते हुए दिखाई दी हो यही मेरा कहना है मरीजों से कि पत्री निकलते हुए नहीं है यह होमिपेथिक मेडिसिन का मैजिक है जादू है और अगर अच्छे तरीके से यूज की जाए तो बहुत काम की है ठीक है तो अवेर रहे हैं और अवेर रहने के साथ साथ कहीं किसी हर किसी को अवेर भी करिए कि स्टोन हो तो घबराये नहीं इलाज ले इलाज से संभव है ऐसे नहीं कहीं बढर किसी DAVID करी बभाइं करिये जरूँ निकलेगा और इस टोन एक बार निकल जाता है और एक बार सही तरिक से ईलाज ले लिए जाए तो उसकी टेंडैसी काफी कम हो जाती है और मरिष का पैसा मरिष का हल्प यह दोनों बना रहाता है ठीक है चाली थैंक् झाल झाल